आप में से कई लोग कल शाम से लगातार मुझसे सवाल पूछ रहे हैं कि भाई अभिसार, आप MadhyaPradesh, Rajasthan, Chhattisgarh, Telangana, मिजोरम के Exit polls पर कार्यक्रम क्यों नहीं कर रहे हैं? Exit polls पर शोज क्यों नहीं कर रहे हैं? क्योंकि कई लोग, कई पत्रकार जो मेरी तरह डिजिटल प्लेटफॉर्म्स में हैं, वो लोग उस पर शो कर रहे हैं। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं। मेरा काम बतौर पत्रकार खबरों की एनालिसिस करना है, खबरों की तह तक पहुंचना है। जो तमाम Exit polls हैं, हर ExitPoll एक अलग ही तस्वीर बता रहा है। तो ऐसे में एनालिसिस किसका किया जाए और क्या एनालिसिस किया जाए?
न कोई ताकत, न कोई अदावत, और चाहे पूरा सिस्टम ही क्यों ना चाहे, तेरे बोल पर अंकुश नहीं डाल सकते। बोल कि लब आजाद हैं तेरे।
मगर आज मैं आपको बतलाने वाला हूं Exit polls के पीछे का खेला। मगर जो सवाल मैंने आपके सामने शुरुआत में रखा कि भाई मैं किस ExitPoll का जो है एनालिसिस करूं, आप जानते हैं चाहे जितने भी Exit polls आए हैं, इनमें से दो राज्य हैं, Telangana और Chhattisgarh, जिसमें सभी एक सुर में कह रहे हैं कि यहां पर Congress की सरकार आ रही है। मगर चाहे Rajasthan हो, चाहे MadhyaPradesh हो, इस मुद्दे को लेकर अलग-अलग राय, हर चैनल अलग-अलग बात कह रहा है। सबसे पहले आपके सामने Chhattisgarh और Telangana को लेकर तमाम जो न्यूज चैनल्स हैं वो क्या कह रहे हैं वो मैं आपको दिखलाना चाहता हूं। Telangana, ये देखिए, न्यूज 24 कह रहा है कि BRS यानी KCR की पार्टी को 33 सीटें मिलेंगी और Congress को 71 सीटें। एबीपी न्यूज, एबीपी न्यूज ने भी Congress को बढ़त बताई है, वो कह रही है 38 से 54 सीटें मिलेंगी BRS को, Congress को 49 से 65 सीटें। इंडिया टीवी 31 से 47 BRS को, Congress को 63 से 79। टाइम्स नाउ 37 से 45 BRS को, Congress को बढ़त 60 से 70। रिपब्लिक भारत 46 से 56 BRS को, Congress को 58 से 68। तो Telangana में सब एक मत है। चलिए अब बात करते हैं Chhattisgarh की। Chhattisgarh में भी सभी लोग Congress को जीता हुआ बता रहे हैं। हालांकि सीटों का अंतर बहुत ज्यादा नहीं है, खेल कहीं पर भी हो सकता है दोस्तों। छोटा राज्य है। इस वक्त जो तमाम एजेंसीज Congress को जीता हुआ बता रहे हैं, 3 दिसंबर को हो सकता है बिल्कुल उलट तस्वीर हो जाए, क्योंकि वोटों का अंतर बहुत कम है। चलिए Chhattisgarh की क्या स्थिति है दिखाता हूं मैं आपको। आज तक भाजपा को 36 से 46, Congress को 40 से 50। अब बताइए दोनों में सिर्फ 1% का अंतर है, तो आप विजेता किसे चुनेंगे? आपका जो सैंपल है वो पैंतीस हजार चालीस हजार होगा। एक ऐसा राज्य जिसमें लाखों की जनता है, तो ऐसे में ये Exit polls कितने साइंटिफिक हैं? आगे देखिए, एबीपी न्यूज 36 से 48 BJP को, 41 से तिरपन Congress को, इंडिया टीवी 30 से 40 BJP को, 46 से छप्पन Congress को, टाइम्स नाउ 32 से 40 BJP को, Congress को 48 से छप्पन, उसी तरह से रिपब्लिक भारत 34 से 42 BJP को, Congress से Congress को मिल रही है 44 से बावन। यानी कि एक तरह से देख सकते हैं साहब, यहां पर भी Congress को जीता हुआ दिखाया जा रहा है। मगर जहां तक वोटों के अंतर की बात है, मुश्किल से एक प्रतिशत का अंतर, यानी कि बाजी बिल्कुल पलट सकती है। ऐसे में इन आंकड़ों का क्या एनालिसिस किया जाए? अब जाहिर सी बात है, मैं सिर्फ एक्सिस, जिसका दावा है कि हमारा चौरानवे फीसदी जो हमारे ExitPoll सही होते हैं, मैं सिर्फ उनका एनालिसिस तो नहीं करूंगा ना, मैं सबका एनालिसिस करूंगा। सवाल यहां पर यह है कि हर कोई अलग तस्वीर दे रहा है। अब चलिए Rajasthan की बात करते हैं। Rajasthan में भी वोटों का अंतर बहुत कम बताया जा रहा है। अगर हम एक्सिस की बात करूं, एक्सिस यहां पर Congress को बढ़त बता रहा है। एक्सिस के मुताबिक Congress को यहां छियासी से 106 सीटें मिलेंगी। आज तक में एक्सिस के मुताबिक Congress को छियासी से 106 सीटें मिलेंगी, BJP को 80 से 100, मुश्किल से एक फीसदी वोट का अंतर। एबीपी न्यूज की बात करें तो यहां पर बढ़त BJP को है। यहां पर BJP को चौरानवे से 114, Congress को इकहत्तर से इक्यानवे। इंडिया टीवी की बात करें दोस्तों तो यहां पर BJP को मिलेंगी 80 से 90, Congress को थोड़ी सी बढ़त है चौरानवे से 104। टाइम्स नाउ की बात करें तो यहां पर Congress का सुपड़ा साफ हो रहा है, यहां बिल्कुल उलट तस्वीर है। टाइम्स नाउ के मुताबिक BJP को मिलेंगी 108 से 128, Congress को मिलेंगी छप्पन से बहत्तर। रिपब्लिक भारत की बात करें तो 115 से 130 और Congress का यहां सुपड़ा साफ हो रहा है पैंसठ से पचहत्तर। अब आप मुझे बताइए दोस्तों, यहां कुछ कह रहे हैं कि Congress को बढ़त है, कुछ कह रहे हैं BJP जो है घमासान मचाए हुए है। एनालिसिस किसका किया जाए? अब उसी तरह से MadhyaPradesh की बात करते हैं। आप जानते हैं MadhyaPradesh में छह सर्वे मेरे सामने हैं, दो सर्वेज भाजपा की शानदार जीत बतला रहे हैं, मगर बाकी चार सर्वेज Congress को जीता हुआ दिखा रहे हैं। देखिए खेला यहां पर। MadhyaPradesh में टुडेज चाणक्य भाजपा को मिल रही है एक सौ इक्यावन सीटें, Congress को आधी यानी चौहत्तर सीटें। इंडिया टुडे यानी एक्सिस भाजपा को मिल रही है 140 से एक सौ बासठ, Congress को मिल रही है अड़सठ से नब्बे। भास्कर, अब भास्कर में खेल पलट जाता है, Congress को मिल रही है 105 से 120 और भाजपा को मिल रही है पिचानवे से 115। एबीपी सी वोटर Congress को मिल रही है 113 से 137, भाजपा को मिल रही हैं अट्ठासी से 112। टाइम्स नाउ की बात करें, 109 से 125 Congress को और 105 से 117 भाजपा को। तो चार Congress के पक्ष में, दो भाजपा के पक्ष में। किसको चुना जाए, किसका एनालिसिस किया जाए? मैं आपको एक बात बतलाता हूं दोस्तों, इनमें से कई जो पोलस्टर्स हैं ना, वो राजनीतिक दलों के लिए भी सर्वे करते हैं। मैं आपसे एक आसान सा सवाल पूछना चाहता हूं, जो पोलस्टर्स राजनीतिक दलों के लिए या जो एजेंसीज राजनीतिक दलों के लिए भी सर्वे करते हैं, क्या उनकी विश्वसनीयता पर विश्वास किया जा सकता है? और मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं? क्योंकि जब भाजपा का इतना जबरदस्त दबाव न्यूज चैनल्स पर है, तो क्या लगता है आपको, क्या इन पोलस्टर्स पर नहीं होगा? सबसे बड़ी बात। दूसरी बड़ी बात जो मैं आपसे पूछना चाहता हूं, हमने आज से कई सालों पहले एक स्टिंग ऑपरेशन देखा था, हम्म, जिसमें एक पोलस्टर जो है रफू पैबंद की बात कर रहे थे, वो बेशर्मी से अभी भी पोलस्टर बने हुए हैं। उस स्टिंग ऑपरेशन में कई पोलस्टर्स पकड़े हुए थे, चंद पैसों के लिए वो अपने नतीजों को बदलने के लिए तैयार थे। मैंने न्यूज चैनल्स में काम किया है दोस्तों, मैंने उस पोलस्टर को देखा है, उनमें से वो पोलस्टर पकड़ा गया था स्टिंग ऑपरेशन में, जिसने आखिरी मौके पर उस पोल को पूरी तरह से बदल दिया। क्यों? क्योंकि मालिक को वो सर्वे या वो ExitPoll पसंद नहीं आ रहा था। ये तमाम चीजें चैनल्स में हुई हैं। बड़ा सवाल ये कि जब आपके Exit polls में इतना बड़ा अंतर दिखाई दे रहा है, तो मैं किसका एनालिसिस करूं? तीन दिसंबर का इंतजार कर लीजिए। ये सब सट्टा का खेल है। कई बार ये Exit polls किए जाते हैं ताकि सट्टा बाजार में कुछ लोग खेला कर सकें। हकीकत यह है कि आप और हम इंसान हैं, इंसानों से गलतियां होती हैं और इंसानों को संयम भी बरतना पड़ता है। तीस तारीख गुजर चुकी है जब ये तमाम Exit polls आए थे। तीन दिसंबर, बस दो दिन का वक्त रह गया है, इंतजार कर लीजिए, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। मैं एक बात स्पष्ट कर दूं दोस्तों, जो बात मैंने आपके सामने रखी है कि कई पोलस्टर्स राजनीतिक दलों के लिए सर्वे करते हैं, मेरा यह कतई अर्थ नहीं है कि इनमें से कुछ लोग बेईमान हैं। नहीं, जो लोग स्टिंग ऑपरेशन में पकड़े गए उनकी हकीकत आप जानते हैं। आप जानते हैं कि उन पर और उनके परिवारों पर किस तरह का एहसान पॉलिटिकल पार्टीज का है, लिहाजा उनकी बात मैं नहीं करना चाहता हूं। मैं जानता हूं कुछ ऐसे पोलस्टर्स भी हैं जिनका बहुत जबरदस्त स्ट्राइक रेट है, 94%, 95%, और आप जानते हैं मैं किसकी बात कर रहा हूं।
मैं उनकी विश्वसनीयता पर सवाल नहीं उठा रहा हूं। मैं आपसे यही कह रहा हूं कि आप मुझसे यह उम्मीद ना करें कि मैं इन Exit polls का एनालिसिस करूं, क्योंकि इन पर एनालिसिस करने के लिए मेरे पास कुछ नहीं है। मगर हां, इसके पीछे की सोच मैं आपको बतला रहा हूं। मैं आपको अपना लॉजिक दे रहा हूं कि, कि कल शाम को मैंने आखिर क्यों इन Exit polls पर कोई एनालिसिस पेश नहीं किया, क्योंकि मेरे पास कुछ नहीं है कहने का। याद कीजिए, पश्चिम बंगाल के चुनाव हुए थे, तब इसी तरह से Exit polls आए थे। मैंने वो Exit polls नहीं किए थे दोस्तों, क्योंकि उस वक्त लोग कोरोना से मर रहे थे। बतौर पत्रकार मेरी प्राथमिकता थी कि जो लोग कोरोना से मारे जा रहे हैं मैं उनकी बात करूं, कोरोना की समस्या की बात करूं। इनफैक्ट जब पश्चिम बंगाल के नतीजे भी आए थे, मैंने कार्यक्रम किया था, मगर उस दिन भी मेरा फोकस कोरोना था, क्योंकि उस वक्त एक महान राजनीतिक दल को चुनावी रैलियां करनी थी, उसे किसी भी सूरत में कोरोना का कोई ख्याल नहीं था, कोई परवाह नहीं थी। मुद्दे पर बने रहें और मुद्दे पर ही हमें बने रहना चाहिए। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।